पूरी कहानी इस नदी की खूनी नदी दोस्तो न्यू डेली इंडिया की कैपिटल भी है और डेवलप्ट स्टेट भी पर यहां मौजूद है ऐसी जगा जो इंसानों की रूक अपा दे जहां लोग रात में तो क्या दिन में भी जाना पसंद नहीं करते यह तो नदी के किनारे बैटना पिधिंग मनाना एक बहुत रोमांचक अक्टिविटी है पर क्या हो एक शान्सी दिखने वाली नदी खूनी नदी बन जाए हम बात कर रहे हैं डिली में रोईनी के पास बहने वाली नदी के बारे में जिसके आसपास खूब-खूबसूरती है हर्याली है और एक जंगल जैसा एरिया भी है पर जितना खूबसूरत एरिया ये है उतना ही खतरनाक और तैशत भरावी अक्सर नदी में खत्रा डूबने का होता है क्योंकि वहां गहराई बहुत होती है पर यहां मामला कुछ और है इस नदी को खूनी जील, खूनी नदी, मौत की नदी जैसे कई अन्य नामों से जाना जाता है यहां पर होने वली सारी एक्टिविटीज नॉर्मल नहीं, पैरनॉर्मल है और इसका पता अको कुछ देर में चल जाएगा यहां पर कोई डूपता नहीं, बलकि यहां आत्माओं को बसेरा है जो इंसानों को पानी में डुबाता है यहां बहुत से लोगों ने रातों को रोने की आवाजे सुनी है जो कि इस नदी में से आती है खुसुर खुसुर के आवाजे नदी के पास से रातों को अक्सर लोगों को डराती है यहां पास से गुजरना भी एक चुनोती है लोगों के लिए किसे कहानिया famous हैं उनमें से कुछ हम आपको बताएंगे एक बार दो व्यक्ती पास से ही बैइक से जा रहे थे और उन्होंने किसी के जोर जोर से बचाओ की अवाजे नदी से सुनी। और उनमें से एक बैइक सवान नदी में बचाने के कूद गया। परसूस उसकी डेड बॉडी तक नहीं मिली ऐसे ही कई हॉंटेट किस्से यहां गट चुके हैं दिखाई नहीं दिया या क्या वो जुपिटर जो है उनका नहर में गिर गया और फ्वायर बगेट को पहुंचने से पहले भी एक लड़के को तो निकाल दिया गया है एक लड़का भी और उसकी सरसकारिया भी जारी है ऐसा माना जाता है कि एक की नहीं कई लोगों की आत्मा है जो यहां आने वाले को अपनी और किसी बहाने से अकर्शित करती है यहां आए दिन मौत होती रहती है जिसका कई लोग कारण भूत प्रेट बताते हैं क्योंकि यह नदी रहसे मही है वही कई लोग इसे सिर्फ गुंडो चोरो का अड़ा मानते हैं पर जो भी है बहुत दहशत बरा है जिसकी वज़े से दिन में भी लोग जाने से डरते हैं दिली में सची डर की तस्वीरे इस नदी में देखी जा सकती है आसपस के लोगों का यहां तक मानना है कि अगर इंसान इस नदी के पानी को छूब भी ले तब भी उसकी मौत पकी है क्योंकि जो भी पानी को छूटा है उसका बुरा वक्त शूरू हो जाता है और रंत में जीब सा शोड जैसे कि बहुत लोग वहां अखटे हैं और बाते कर रहे हैं जिसके कारण लोग इस नदी के आसपास बटकते रहते हैं और इसी के कारण वो इस नदी में गिर जाते हैं अब जानते हैं क्या है इत्यास इस खूनी नदी का जिसकी वज़े से यहां ये सब घटता है दोस्तों सोर्सिस के हिसाब से 1857 में जो भी लड़ाई के दौरान अंग्रेज मारे जाते थे उनकी लाशों को इस नदी में फैक दिया जाता था जिससे उनका नामों निशान लोगों का यहां मन खो जाने को हो जाता है और इसी जगह में समा जाने का हो जाता है और इसी लिए वो अपने आपको इस नदी को समर्पित कर देते हैं जिसका कारण भी आत्माओं को बताया जाता है इस नदी को देखकर फरीदाबाद की खूनी जील की कहानी याद आती है जहां पर भी ऐसी हॉंटेड एक्टिविटीज देखी गई है अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्किप्शन में है इस वीडियो के बाद जरूर देखें आज की वीडियो में बस इतना ही और आप लोगों से एक सवाल आपको क्या लगता है या होने वाली सारी एक्टिविटीज का कारण क्या है हमें कमेट में जरूर बताएं